लोगों को आजकल Live-in रिलेशनशिप में रहना क्यों पसंद है? जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, ट्वेंटी फर्स्ट जनरेशन बढ़ रही है, लोग Live-in रिलेशनशिप में ज़्यादा जाने लगे हैं। कुछ तो ऐसे कपल्स हैं जो उनका उनके पेरेंट्स को भी नहीं पता होता और वो Live-in में रह रहे होते हैं, बाद में डिसीजन लेते हैं कि उनको शादी करनी है या नहीं। इस चीज़ का प्रचलन क्यों इतना बढ़ रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। एग्जैक्टली क्या साइकोलॉजी होती है, क्या बेनिफिट्स होते हैं, क्या डिसबेनिफिट्स होते हैं, और अगर आपके आसपास भी कोई Live-in में रह रहा है या आप रहने की सोचते हो और आपका लगता है कि yes this is completely okay, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे। चैनल पे नए हैं Subscribe करें। मैं हूं doctor Neha Mehta, clinical psychologist, और मैं बात करती हूं साइकोलॉजी रिलेटेड ऐसे कंसेप्ट्स में जो धीरे धीरे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रही है। जाता है एक दूसरे को समझने में। एक समय था जब कोर्टशिप पीरियड्स काफ़ी अच्छे होते थे, डेढ़ से दो साल पहले मंगनी हो जाती थी और उसके बाद आपको काफ़ी टाइम मिलता था एक दूसरे को जानने का, समझने का, फ़ोन कॉल्स फ्रीक्वेंट हो जाते थे। या फिर एक ऐसा टाइम भी था जो हमारे पेरेंट्स का था कि कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट ही नहीं होता था, मतलब शायद लड़का लड़की एक दूसरे को देखते भी नहीं थे या इतने कॉल्स भी नहीं होते थे। लेकिन आजकल हम लोगों को पता है कि हम लोगों के पास टाइम कम है, हम किसी ऐसे इंसान को देख रहे हैं जिससे हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सके। आजकल हमारे पेरेंट्स ने भी हमें लिबर्टीज़ दे रखी हैं कि आपको जो पर्सन पसंद है डेफिनेटली आप उसके बारे में हमें बताएं। तो अगर हम अपने पेरेंट्स के पास अपनी चॉइस लेके जाना चाहते हैं तो हम बहुत ज़्यादा श्योर होना चाहते हैं कि वो सही इंसान हो जिसके साथ मैं एडजस्ट कर सकती हूँ, मैं रह सकती हूँ, मेरी बॉन्डिंग डेवलप हो सकती है। तो डेफिनेटली कपल एक दूसरे को अच्छे से जानने के लिए, रहन सहन में एडजस्ट होने के लिए Live-in रिलेशनशिप्स को ऑप्ट कर रहे हैं। दूसरा बड़ा रीज़न ये आता है कि एक समय था when sexuality is something जिसके बारे में जिसको लोग छुपाते थे या वर्जिनिटी पे बहुत लोग क्वेश्चन करते थे। आजकल सबको पता है कि रिलेशनशिप होना या सेक्सुअल पहले इन्वॉल्व होना मैटर नहीं करता है। मैटर ये करता है कि जब आप मेरे साथ हो तब आप अवेलेबल होने चाहिए। कई लोगों के लिए ये सब बहुत ब्रॉड हॉरिजॉन्स बन गए हैं। तो ऐसे में जैसी वो बाउंड्री टूटी तो हमें समझ में आ गया कि कंसेंट, सेक्सुअल रिलेशनशिप बुरे नहीं हैं। और ऐसे में अगर आप Live-in रिलेशनशिप में रहते हो तो आपको समझ में आ जाता है कि मेरी सेक्सुअल अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप हो रही है या नहीं, इसलिए लोग इसमें जल्दी ऑप्ट कर रहे हैं। तीसरा जो सबसे बड़ा रीज़न समझ में आता है कि पहले लोग अपने पेरेंट्स के पास ज़्यादा रहते थे, इधर उधर शिफ्ट नहीं करते थे और कपल्स को एक रूम मिलना बहुत ज़्यादा क्वेश्चनेबल माना जाता था। लेकिन आजकल फ्लैट सिस्टम स्टार्ट हो गए हैं, किसी को समझ नहीं आता, बच्चे बहुत ज़्यादा बाहर निकलते हैं अपनी जॉब्स के लिए, इंडिया में भी। तो क्या है कि एक साथ रहना या पीजीज में रहना या एज अ कपल रहना बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, क्योंकि हमने लॉज ऐसे दे दिए हैं, चीज़ें बहुत ज़्यादा फ्रीडम रिलेटेड हो गई हैं, इसलिए फ्रीडम का पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें लगता है कि हमारी शादी हो जाएगी तो हर चीज़ में चिक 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 बड़े साथ होंगे। तो जब आप एक दूसरे के साथ रहते हो तो आपको फ्रीडम एंजॉय होता है, कोई किसी पे थोपता नहीं है कि मैं तेरे साथ बंधी हुई हूँ या बंधा हुआ हूँ तो ये नहीं कर सकता, ऐसे नहीं कर सकता।
सो फ्रीडम बहुत ज़्यादा आसानी से अवेलेबल हो जाती है, आप एक दूसरे को समझ पाते हो, सेक्सुअल कंफर्ट्स देख पाते हो। मोर ओवर फाइनेंशियल फ्रीडम भी होती है, आप अपनी मनी, आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स अपने हिसाब से रूल आउट कर पाते हो। जब आप एक फैमिली में हो जाते हो तो आपको अपना पैसे का भी बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है, आपको जल्दी के डिसीजंस में ये भी प्रॉब्लम होती है कि कहीं हमें पैसों के लिए तो नहीं कर रहे। तो Live-in रिलेशनशिप एक सेफ जोन है, शादी का पहले से ही डेमो लेने के बाद कि बाद में प्रॉब्लम्स तो नहीं होंगी। ऐसा भी है कि Live-in रिलेशनशिप को टूटने के बाद आपको उतना पेन नहीं होता जितना आपको डाइवोर्स के बाद होता है। तो लोग उसे आसानी से अडेप्ट कर रहे हैं। अब सही है या गलत है वो पर्सनल चॉइस हो सकती है, मैंने उस पर ये वीडियो भी डिटेल में बनाया था, बट ये डेफिनेटली बढ़ रहा है क्योंकि लोग एक्सपेरिमेंट्स करने से नहीं घबरा रहे हैं। लोगों को समझ में आता है कि बाद में वापस आना और बाद में सोसाइटी के क्लेम्स लेना, बाद में पेरेंट्स को नेगेटिव करने से बेटर है कि हम अपने टाइम पे अपने डिसीजंस को अपने कंसेंट के साथ इसे ट्राई करके देखें। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके डाउट्स को क्लियर कर पाई है। बहुत जल्दी वीडियो लाएंगे, तब तक के लिए कोई और टॉपिक है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में लिख भेजें।